दोस्तों आज की इस वीडियो के इंदर में आपको बताऊंगा GSTR 1 के अंदर दो नई टेबल एड हुई है उसमें आप देखेंगे टेबल नमबर 14 और टेबल नमबर 15 यानि कि अब आप जनवरी मन्त के अंदर ये दोनु जो टेबल साब देखेंगे ये स्पेसली कि इकोमर्स जो होता है यानि कि इकोमर्स प्लेटफॉर्म पे अगर कोई सर्विसेज आप लेते हैं या कोई भी अगर आप अपना ओनलाइन प्रोड़क्ट सेल करते हैं तो उन सब के लिए यहां पर ये दो टेबल GST Portal पे अपडेट की गई है और इसी के अंदर सबसे पहले मैं आपको बात करता हूँ टेबल नमर 14 की तो इसमें जब आप यहां पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने पर आप देखेंगे टेबल नमर 14 के अंदर होता है Supplier Made Through E-Commerce Operator यानि कि यह जो टेबल है 14 इसके अंदर आप दो तरह के इसमें section दिए गये है यानि कि liable to collect tax under section 52 तो यह वाली जो आप देखेंगे इस section के अंदर अगर आप online seller है जैसे कि मैं खुद एक online seller हूँ तो यहां पर जिसकी liability बनती है यानि जो TCS जो collect करते हैं और उसमें जो भी product आप sale करते हैं यानि कि यहां पर जब आप यह liable to collect tax under section 52 तो इसके अंदर Amazon, Flipkart, Misho और इसके अलावा जो कोई भी other जो platform होते हैं उन सब पे आपको अगर कोई product आप sale करते हैं तो वो record आपको अभी यहां पे पूरे month की record आपको इसमें add करना है जैसे for example मैं यहां पे add record पे click करता हूँ तो यहां पे होता है GST number जो होता ह तो यहां पर आपको उस company का यानि कि अगर आपने Amazon में जो sale किया है तो Amazon का GST number यहां आएगा Flipkart से किया तो Flipkart का Misho से किया तो Misho का so plus या snap deal या कोई भी other जो भी आपका operator होता है e-commerce जिसके तुरू आपने अपने product sale किये हैं तो उनका आपको GST number यहां पे देना है और GST इसी number आप जैसे एंटर करेंगे तो यहां पर जो trade or legal name automatic इसके अंदर show हो जाएगा और net value net value का मतलब होता है value of supply जो आपने जितनी भी पूरे month wise यहां पर जितनी आपकी supply होती है उसकी पूरी detail आपको देनी है यह manual आपको यहां पर एंटर करना है और इसी के अंदर IGST कितना है IGST amount भी आपको इसके अंदर enter करना है central tax जो cgst होता है वो भी आपको इसमें add करना है और यह state tax जो होता है SGST वो भी आपको इसके अंदर add करना है तो यह हो गया यानि कि especially e-commerce के लिए है तो e-commerce जो भी operator इसमें होता है यानि कि जो under section 52 जो होते है उसके अंदर अब यहां प पर भी आपको देखने को मिलती है तो इसको filing का क्या process है मैं अपनी जब जनवरी मंत की अपनी जीस्ट आरूं फाइल करूंगा उस टैम आपको इसको लाइड जो है डेमो आपको दे दूंगा तो यहां पर यह तो हो गया कि यह जो section था यानिकि under section 52 तो इसके अंदर आपको यह वाला जो section था liable to collect tax under section 52 इसके अंदर आपको वो record एड़ करना है जो कि manual आपको एड़ करना है और इसी के बाद एक table इसमें और दी गई है liable to pay tax under section 95 यानि कि यहां पर क्या होता है कि liable to pay tax आपको क्या करना होता है कि यहां पर आगर आपकी को भी restaurant है या कोई भी आपने अपना इस तरह की services आपने ले रखी है जैसे कि मान लीजिए आप restaurant अगर चलाते है restaurant चलाने के case में आने अपने जोमेटो की स्वीगी की या ओला या उबर जो भी आपकी अगर किसी भी तरह की कोई भी services अगर आप यूज करते हैं तो उस case में आपको ये वाला जो section दिया ग जैस में आपको क्या करना है यहां पर अगर आपने स्वीगी से service ले रखी है या जोमेटो से अपनी services ले रखी है तो यहां पर स्वीगी का और जोमेटो का या ओला की जो services अगर आप लेते हैं तो उनका GST नमबर आपको यहां पर एंटर करना है और यहां पर एंटर करने क के साथ ही आपने उसमें कितना IGST अमाउंट आपका कितना बना Central Tax और State Tax कितना बना वो Entries आपको इसके अंदर Feel करनी है तो यहाँ पर यह दो टेबल आपको देखने को मिलती है यानि लाइबल टू कलेक्ट टेक्स यह तो गया कि लाइबल आपको इसमें देनी है और अपनी GSTR 1 को आपको इनीक अकोर्डिंग फाइल करना है तो यहाँ पर जो ओनलाइन जितने भी सेलर होते हैं उन सब के लिए यह वाला जो अप्सन होता है लाइबल टू कलेक्ट टेक्स अंडर सेक्शन 52 तो इसमें आपको यह वाला सेक्शन लेना है अगर आप इसमें आते हैं कोई रेस्टोरेंट चलाते हैं या कोई भी अगर आपकी सर्विसेज ले रखेंगे जो सर्विसेज प्रोवाइडर होता है यानि जिस पर जो टेक्स बनता है उसकी एंट्रेज आपको इसमें करना है लाइबल टू पेए के अंदर तो यह तो हो गहाँ पर यह वाली जुशफ्लारी होती है नी अंडर स्यक्शन नाईन फाइभ तो यहां पर क्या होता है इतने भी ओणलीन सेलर होते हैं यह उनके लिए नहीं है यह कैवेल अंडर स्यक्शन है कि बन्यम्म धाइब 95 के अंदर क्या होता है कि जैसे आपको ओला तो गया कोई बी अगर आपने रेस्टोरेंट आपने यह वाइख निया हुआ है उस case में registered to registered यहाँ पर आपको दो चीज़ होगती है तो यहाँ पर जैसे आप add record पर click करते हैं तो यहाँ पर यह जो services होती है यहाँ पर Zometo की अगर आपने ले रखी है Zometo की through आप service provide करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे supplier के अंदर क्या करेगा Zometo वाला entry इसमें करेगा Zometo वाला supplier के अंदर आपका restaurant है तो आपका GST नमबर आया पर एंटर करेगा और recipient यानि कि आपकी through किसी जो registered customer था उसको गया है उसकी entries यहाँ पर feel करेगा और feel करने के साथ ही बाकी की जो इसमें entries होती है वो place of supply और data जो भी आपका इनोज होता है वो सारी की सारी entries आपको इसके अंदर यह feel करेगा यह होती है पूरे month की report होती है यह आपको daily नहीं करना होता है पूरे month के अंदर यह एक section हो गया अब इसी के अंदर आप एक चीज और देखेंगे registered to unregistered यानि कि आप देखेंगे कि registered से unregistered को आपका जो है bill गया है यानि कि आउता क्या है कि आपके पास कोई भी जैसे आपका restaurant वो registered है लेकिन आपके पास जो customer आता है वो registered नहीं है उस case में जैसे आप यहाँ पर add record पे click करते हैं तो यहाँ पर आपके रेस्टोरेंट का जो है वो यहाँ पर number इसमें एंटर होगा यानि कि GST number आपका एंटर करेंगे और इसी के अंदर पहले हो सप्लाई कहां की है उसके इंदर total taxable environment कितना है और rate क्या है वो सब इसमें add हो जाएगा अब इसके बाद में होता है unregistered to registered यानि कि अगर माल लीज़े आपका जो restaurant होता है वो registered नहीं है registered नहीं होने पर भी आप restaurant की services ले सकते हैं zometo पे या स्वीगी पे तो यहाँ पर आपका की restaurant unregistered है लेकिन आपके पास जो है को customer आता है वो registered है तो अब इस case में क्या होता है जैसे माल के चलिए आपके पास मैं खुद अगर अपनी बात करूँ मेरा अपना online का जो sell में है मैंने GST number लिया हुआ है मैं किसी restaurant पर जाता हूँ और मैंने वहाँ पर जाके अपना जो billing में करवा लेता हूँ और billing के case में जब क्या होता है कि यहाँ पर मैं add record पर करता हूँ तो यहाँ पर होता है recipient यानि कि मैंने वहाँ पर as a customer जो मैं गया मेरा यहाँ पर GST number यहाँ पर enter होगा और मेरा जो जितना भी invoice जो था यानि कि जितना जो taxable amount होता है वो यहाँ पर हो जाएगा इसमें उसकी tax amount कितना बना पहले उस ओप supply क्या है कौन सी date को है तो यह चीज यहाँ पर enter करनी होती है यानि आपका restaurant registered नहीं है लेकिन customer आपके पास registered आते हैं उस case में अब यहाँ पर होता है unregistered to unregistered तो इसके अंदर भी सब के अंदर columns आपको अलग अलग देखने को मिलते हैं यहाँ पर जब आप करते हैं unregistered to unregistered और जैसे add record पर करेंगे तो इसमें आपको कहीं पर भी GST number का option देखने को नहीं मिलेगा केवल आपको place of supply कहाँ पर आपने जो है यह माल जो भी आपका इन्वोइस कहाँ पर जन्रेट हुआ कौन से state के अंदर हुआ वह detail आपको देनी है taxable amount देना है और इसमें rate क्या है वह आपको इसके अंदर देनी होती है तो यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर sections होते हैं register to registered के अंदर आपको जीस्टी नंबर भी देखने को मिलता है और register to unregistered वह भी मैंने आपको explain कर दिया और unregister to registered वह भी मैंने आपको यह आपको excellent पर देख समझा दिया अब इसी के अंदर सारी चीज़ें बज़ाती है तो यह वाला जो आप देखेंगे दोनु टेबल थी gstr1 के अंदर यानि टेबल नंबर 14 और टेबल नंबर 15 तो दोस्तों अब आपको जनावरी मन्थ के अंदर जब भी अपनी gstr1 फाइल करेंगे तो यह दोनु टेबल के अंदर आपको data डाटा फीड करना है और डाटा फीड करने के बाद ही आप अपनी gstr1 फाइल कर पाएंगे तो इसके अंदर आपको जो चीज ध्यान में रखनी है वो मैंने आपको complete इसका information दी है तो दोस्तों व्डियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरू करें और मेरे चैनल को सब स्क्राइक करना है बुलें